सभी भाइयों को मेरा नमस्कार। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बोलना चाहूँगा कि आप में अगर थोड़ी बहुत भी ह्यूमिनिटी है तो वीडियो को एक बार जो बात मैं बोलने जा रहा हूँ उसको कंप्लीट सुन लेना। अगर इसके बाद जो आपको अच्छा लगे लगे वही करना, ठीक है? कि अभी जो ग्रुप डी की जो वैकेंसी आई थी 2019 में, उनकी एग्ज़ाम वगैरह कंडक्ट हो गए, फिजिकल और डीवी वगैरह हो गए, अब पैनल भी आना स्टार्ट हो गया है, जैसा कि आप सभी को पता है। तो जो भी वीडियो को देख रहे हैं, चाहे एसएससी वाला है, यूपीएससी वाला है, या आप रेलवे में पहले से जॉब कर रहे हो, या अभी अभी आपकी जॉब लगी है, तो मैं अकेले मेरी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ चालीस हज़ार बेरोज़गार युवाओं की और उनके परिवारों की, ठीक है। अब ये बोलोगे आप कि भाई पहले पढ़ाई करता तो आराम से हो जाता ना, तो भाई जिनकी पढ़ाई की वो उनका हो, हो गया, और जिन्होंने थोड़ा कम मेहनत की तो वो रह गए, ठीक है। तो आपकी अगर थोड़ी सी एक मेहनत से अगर उनका उनका मतलब परिवार खुशहाल हो सकता है, तो आपका इतना इतना सा करने में यार फ्रेंड्स अगर दिल से सोचा जाए तो क्या जा रहा है आपका? आपकी जॉब को थोड़ी ना ले रहे हैं, आपकी जॉब को नहीं ले रहे हैं फ्रेंड्स। आप जैसे जानते हो कि अब चुनाव आने वाले हैं, ठीक है, तो ये गवर्नमेंट लोग क्या मतलब ये गवर्नमेंट क्या करेगी, जो वैकेंसी बचेंगी ना तो फ्रेंड्स उसको मतलब जो नई वैकेंसी निकालेंगे वो बैंक बोर्ड की वजह से, तो उसमें ऐड कर देंगे ये। बाकी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, आ, ये पहले आई थी सेकंड डीवी थर्ड डीवी, लेकिन अब ये दो तीन डीवी करा के फिर वैकेंसी को ख़त्म कर देंगे वहीं पे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि पंद्रह तारीख को, पंद्रह मार्च को नौ बजे से हमारा ट्विटर कैंपेन है, जितना हो सके आप हमारा सपोर्ट कीजिए। आप ये मत सोचना कि भाई आप ये सोचो कि चालीस हज़ार आप परिवारों को बसाओगे, ठीक है, उनमें खुशियाँ लाओगे अगर बेटिंग आती है तो। और अगर जो भी नए अब छात्र हैं जो मतलब अभी अभी तैयारी में आए हैं, तो उनको भी ये काम करना है, क्योंकि अगर इन फ्यूचर जो वैकेंसी आई उनमें भी फिर वेटिंग मतलब लागू हो जाती है, तो आप सोचो इसका कितना बड़ा बेनिफिट है, हैं। अगर अब आप अभी थोड़ी मेहनत नहीं करोगे तो आगे जाके मतलब कंपटीशन तो और हाई हो जाएगा, क्योंकि अब जो स्टूडेंट बच गए हैं जिनकी अगर इनको वेटिंग में बुला लिया जाता है तो कंपटीशन लो ऑटोमेटिक हो जाएगा, अगर इनको नहीं बुलाते हैं तो कंपटीशन इससे भी हाई हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके आप हमारा सपोर्ट कीजिए, बाकी आपकी इच्छा है, आप समझदार हो, ठीक है फ्रेंड्स। अगर कोई गलत बात लगी हो तो उसके लिए सॉरी, कैमरा के सामने आने की पहली बात हिम्मत नहीं होती है, ठीक है। नमस्कार।